सुबा का मन्ना 4 जैनवरी 2021 आरंब और अंत परमेश्य के साथ आदी में परमेश्य ने आकाश और प्रित्वी के स्रेस्टी की उत्पती एक दैका एक वचन परमेश्य वचन के आरंब में हैं और अंति में भी है आमीन बाइबल का अंतिम शबद है परकाशी त्वाक्य बाइस दैका 21 वचन और परमेश्य का एक नाम आमीन है परकाशी त्वाक्य तीने दैका 14 वचन आमीन शब्द का अर्था ऐसा ही है जा ऐसे ही हो हमें अपने जीवन का आरंब परमेश्य के साथ करना चाहिए और अंत्वी परमेश के साथ ही करना चाहिए तब पृत्वी पर जीवन पूरा करने की समय परमेश पहचान और परसंसा का आमिन शब्द हमारे लिए कहेगा प्राने नियम का अंत्वी शब्द सराप है मलाकी चारदेकर शेवचन प्राना नियम जिससे दूसरी शब्दों में वविस्ता कहते है आशिश के साथ नहीं प्रन्तु शराप के साथ समापित हुआ जदी हमें अपने जीवन का अंत्वी परमेश के साथ करना है तो हमें वविस्ता के दौरा नहीं प्रंतु प्रेम के बंदे हुए होना चाहिए जे और भी रूचिपूरण और ध्यान देने जोगे बात है कि बाइबल का आरम परमिश्य और स्वर्ग से होता है और अंत भी परमिश्य और स्वर्ग से होता है उतपति की पुस्टग पर्मिश्य और सर्ग से अरंभ होती है और अंत मरित्यो मिश्य के एक संदूख से होती है नदान जूसव मर गया लोथ मिश्य में एक संदूख में रखी गई उतपति 50 देकट 26 वचन जबकी पर्मिश्य अंत में हमें स्वर्ग परसुत करता है दूसरी तर्फ मिशल्जा जे संसार केवल हमें मृत्यू जाम सब संदू की परदान करता है परमिशे के बच्चे जे अवश्यक है कि आप अपने जीवन का आरम परमिशे के साथ करें हर एक वर्ष, हर एक महिना, हर एक दिन, हर एक काम हम परमिशे के साथ आरम करें परमिश्य के साथ और महिमा में पूरण उसे समापत काना और भी अधिक महत्तम पूरण है सुबा का मना गौड ब्लेस यू